हेलो नमस्कार साथियों, आज थोड़ी सी क्लास लेट है मगर जबरदस्त होगी। स्पेशल दिल्ली gk के यानी दिल्ली होमगार्ड के लिए ये प्रश्न बनाया गया है। दिल्ली gk के स्पेशल प्रश्न है जो आपको Delhi police में भी काम में आएंगे, ssc में भी काम में आएंगे, रेलवे में भी काम में आएंगे, सभी वर्गों में काम में आएंगे, मगर स्पेशल होमगार्ड के लिए ये क्लास मैंने बनाई है। रट्टा मार लेना इन प्रश्नों को, मैं क्या कह रहा हूं, रट्टा मार लेना इन प्रश्नों का। आप जैसे ही रट्टा मारोगे ना, पूरे के पूरे 50 के 50 प्रश्न पेपर में छपने वाले हैं। और लाने की महत्वपूर्ण रणनीति यानी एग्जाम के प्रश्न है, वैसा एग्जाम में लाने की बहुत ऐसे रट्टा मार पद्धति वाले प्रश्न है, अच्छे प्रश्न मैंने आपके लिए लिए हैं। तो एक बार वीडियो पर जो नया है वीडियो को शेयर कर दें, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्तों तक भेज दे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर जूम रहा है, बड़ा अच्छा प्रश्न है, बड़ा प्यारा प्रश्न है। और प्यारे, दिल्ली के सबसे लंबे समय तक, दिल्ली के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? यानी सबसे लंबा कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री की बात करूं तो वो कौन है? तो आपको पता होगा दिल्ली की पहली, पहली महिला, महिला सीएम, सीएम आप सभी को पता है कौन है? सुषमा स्वराज। सुषमा स्वराज ये दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री है। दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? सुषमा स्वराज है। और दूसरी, दूसरी कौन है? शीला दीक्षित है। शीला दीक्षित है। ब्रह्म चौधरी ब्रह्मा प्रकाश प्रथम सीएम, पहले सीएम, प्रथम सीएम, प्रथम सीएम कौन है? चौधरी ब्रह्म प्रकाश, ये जो दिल्ली के पहले सीएम है। अब सबसे लंबे कार्यकाल वाले की बात करूं तो वो कौन है भाई साहब? शीला दीक्षित है। कौन है? शीला दीक्षित का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है। तीन कार्यकाल पूरे किए इसने। कितने कार्यकाल? तीन कार्यकाल पूरे किए हैं। तो सबसे लंबे कार्यकाल वाली दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित रही है, जो दूसरी महिला मुख्यमंत्री है, जबकि पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुषमा स्वराज थी। ठीक है, प्रश्न मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। दिल्ली की स्थापना किसने की? दिल्ली की स्थापना किसने की? अनंगपाल ने। अनंगपाल कौन थे? तोमर राजा थे, तोमर शासक थे, जिन्होंने दिल्ली की स्थापना की थी, तोमर वंश से संबंधित थे। दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो आप सभी को पता है दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल है, जो आम आदमी, आदमी पार्टी से है, आम आदमी पार्टी से ये सीएम है, सीएम है, ठीक है। और उप सीएम, उप मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री कौन है? मनीष सिसोदिया, मनीष सिसोदिया जो शिक्षा मंत्री भी है। आप थोड़ा सा इनका भी ध्यान रखोगे। आगे वाला, भारत का तोता, भारत का तोता किसे कहा जाता है? कौन से कवि है जिन्हें भारत का तोता कहा जाता है? भारत का तोता किस कवि को कहा जाता है? तो भारत का तोता अमीर खुसरो को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना कब होती है? तो दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना 31 अक्टूबर, 31 अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ छियासठ में दिल्ली हाईकोर्ट की स्थापना होती है। दिल्ली हाईकोर्ट की स्थापना 31 अक्टूबर अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छियासठ में। ये सी ऑप्शन। 50 प्रश्न करवाने, स्पीड से करवाने हैं, केवल रट्टा मारना आपको, सीधे सीधे प्रश्न है। अगला, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश कब गठित हुआ? देखो दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश कब बना था, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो दिल्ली जो केंद्र शासित प्रदेश बना था 1956 में दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश से घोषित किया गया था, है? एनसीआर, और एनसीआर उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू हुआ था, ठीक है। तो दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश 1956 में बना था। आपको पता है कि वर्तमान में, आपको पता होना चाहिए वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? 8 केंद्र शासित प्रदेश है। वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? 8 केंद्र शासित प्रदेश है और 28 क्या है? राज्य। अगर राज्यों की बात करूं तो भारत में कितने राज्य? 28, और केंद्र शासित प्रदेश यानी संघ शासित प्रदेशों की बात करूं तो वो कितने हैं? 8। वर्तमान में कौन कौन से है? एक तो दिल्ली है, यह भारत का राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश, यानी भारत की राजधानी भी क्या है? दिल्ली है, जिसे राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश के नाम से जाना जाता है। पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दूसरा कौन है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तीसरा कौन सा है? चंडीगढ़। चंडीगढ़ है ना, तो आपको पता है पंजाब की राजधानी भी है और हरियाणा, हरियाणा की राजधानी भी है, और चंडीगढ़ की राजधानी भी चंडीगढ़ है, और एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। दादर नगर हवेली और दमन दीव, इनको एक पहले अलग अलग थे, अब दादर नगर हवेली और दमन दीव को एक कर दिया गया। कब किया गया? 26 नवंबर 2019 को घोषित और 26 जनवरी 2020 को यह प्रभावी रूप से लागू हुआ। यानी घोषणा 26 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस, 2019 में की गई, जबकि यह प्रभावी 26 जनवरी 2020 में हुआ।
फिर लक्षद्वीप, पुडुचेरी, जम्मू और कश्मीर। जम्मू कश्मीर पहले राज्य था, जम्मू कश्मीर भारत का एक राज्य था जो 370 अनुच्छेद से ग्रसित था। किससे? 370 अनुच्छेद में इसे एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था। अब इस अनुच्छेद को क्या कर दिया गया है? समाप्त करके इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है जम्मू कश्मीर। और इससे एक जो जगह निकाल दिया लद्दाख, यानी जम्मू कश्मीर का लद्दाख क्षेत्र को निकालकर भी केंद्र शासित प्रदेश और जम्मू कश्मीर खुद भी एक केंद्र शासित प्रदेश। पांच अगस्त उन्नीस सौ पांच अगस्त 2019 को घोषित, जबकि 31 अक्टूबर 2019 को यह प्रभावी हुआ। ये 5 अगस्त 2019 को घोषित और 31 अक्टूबर 2019 को ये प्रभावी हुआ, यानी दोनों सेम डे, सेम डे कब प्रभावी है? 31 अक्टूबर को। इस प्रकार भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है भाई साहब? 8 है। राज्यों की संख्या कितनी है? 28 है। 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में भारत में है। दिल्ली के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? तो आपको वी के सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना, वी के सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना याद रखना, होमगार्ड की भर्ती की घोषणा इन्होंने ही की थी। आगे वाला प्रश्न है, दिल्ली में कुल कितने जिले हैं? भाई साहब दिल्ली में कितने जिले हैं? 11 जिले हैं। देखो दिल्ली है ना, दिल्ली में जिले, जिले कितने हैं? 11। अब ऐसा मैं आपको बताऊं, लोकसभा, लोकसभा के सदस्य रट देना बेटा, दिल्ली में कितने हैं? 7। और राज्यसभा, राज्यसभा के सदस्य कितने हैं दिल्ली में भाई साहब? 3। विधानसभा, विधानसभा, विधानसभा के सदस्य कितने हैं? 70। ये रट देना, ये तीनों चीजों में से कोई ना कोई चीज पूछी जा सकती है। दिल्ली में जिलों की संख्या कितनी है? एक ग्यारह। दिल्ली में जिलों की संख्या कितनी है? 11। अब 11 जिले कौन कौन से वो मैं दिखा देता हूं। देखो एक तो नई दिल्ली, नई दिल्ली ये भारत की राजधानी है, ये भारत की क्या है? राजधानी में। एक सेंट्रल दिल्ली, एक पूर्वी दिल्ली, एक पश्चिमी दिल्ली, एक उत्तरी दिल्ली, उत्तरी दिल्ली, एक साउथ दिल्ली यानी दक्षिणी दिल्ली, एक उत्तरी पूर्वी दिल्ली, एक उत्तर पश्चिमी दिल्ली। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा? उत्तरी पश्चिमी दिल्ली। फिर एक क्या है? दक्षिणी पूर्वी दिल्ली, एक दक्षिणी पश्चिमी दिल्ली और शाहदरा। ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। ऐसे दिल्ली में कितने जिले हैं भाई साहब? 11 जिले हैं। दिल्ली में कितने जिले हैं? 11 जिले हैं। भाई साहब दिल्ली में कितने जिले बने हुए हैं? 11 जिले बने हुए हैं। अब आगे बढ़ू, वर्तमान में दिल्ली में किस पार्टी की सरकार है? अगर वर्तमान में देखा जाए तो दिल्ली में कौन सी पार्टी की सरकार है? तो अभी बताया मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री कौन है? मनीष सिसोदिया। और कौन सी पार्टी की सरकार है? आम आदमी पार्टी की सरकार है। कौन सी पार्टी की सरकार है? आम आदमी पार्टी की सरकार है, जो वर्तमान में है। वर्तमान में आम आदमी पार्टी के 62 विधायक है।
विधायक हैं, जबकि बीजेपी के बीजेपी बीजेपी के कितने? आठ विधायक है। ऐसे टोटल कितने? सत्तर विधायक। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़े। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर अंग्रेजों ने कैद कर लिया। ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेतृत्वकर्ता कौन थे? बहादुर शाह जफरी थे। ये अंतिम मुगल बादशाह, अंतिम मुगल बादशाह, अंतिम मुगल बादशाह भी है। और इनको अंग्रेजों ने गिरफ्तार करके कौन सी जेल में डाल दिया था जहां उनकी मृत्यु हो गई थी? रंगून जेल में। कौन सी जेल में? रंगून जेल में डाल दिया था, जहां इनकी मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है, दिल्ली का आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। दिल्ली का आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। कौन सा है? सत्यमेव जयते। याद रख लेना, सत्यमेव जयते मुंडो को उपनिषद से लिया हुआ है, ये थोड़ा सा आप ध्यान में देना। फिर क्या है, दिल्ली की राजकीय पक्षी क्या है? दिल्ली का राजकीय पक्षी है गेरैया। दिल्ली का राजकीय पक्षी क्या है? गेरैया। गेरैया चीड़ी जैसा आता है, आपने देखा होगा गेरैया। ठीक है। दिल्ली के राजकीय पशु का क्या नाम है? पशु नीलगाय। नीलगाय, नीलगाय जानते हो ना, रोज। अरे क्या है? रोज। आप रोज डे बनाते थे ना, अरे रोज डे बनाया होगा ना आपने, तो वो रोज डे वाला कौन सा भाई साहब है? रोज डे वाला कौन सा? रोज डे वाला यहां पर बनाया गया। ओके बेटा, आगे चलते हैं। दिल्ली के प्रथम उपराज्यपाल, उपराज्यपाल आदित्य जहां, और वर्तमान कौन है? वीके सक्सेना। ये भी याद रख लेना दोनों की दोनों। फिर दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? अभी मैंने बताया था, पहली महिला मुख्यमंत्री सुषमा स्वराज उन्नीस सौ अट्ठानवे में। कब है? उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुषमा स्वराज बीजेपी से, बीजेपी से दिल्ली की महिला मुख्यमंत्री बनी थी। ये प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी। कौन सी? प्रथम महिला मुख्यमंत्री। सबसे लंबे कार्यकाल वाली मुख्यमंत्री की बात करें तो शीला दीक्षित, जो दूसरी महिला मुख्यमंत्री बनी थी। अब यहां पर थोड़ा सा देखें, दिल्ली की सीमा किन राज्यों से लगती है? तो दिल्ली के एक और तो भाई साहब यूपी है और एक तरफ कौन है? हरियाणा है। दिल्ली और हरियाणा के, यूपी और हरियाणा के बीच में पिचका हुआ है दिल्ली है। और दिल्ली का जो क्षेत्रफल है ना, क्षेत्रफल वो चौदह सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है। कितना है? चौदह सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर में, जिसमें ग्यारह जिले हैं। कितने जिले हैं भाई साहब? ग्यारह जिले हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे वाले प्रश्न में ले चलता हूं मैं आपको। आगे वाले, दिल्ली के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी ब्रह्म प्रकाश थे, बता दिया था मैंने। चौधरी ब्रह्म प्रकाश दिल्ली के पहले मुख्यमंत्री थे, पहले मुख्य चौधरी। दिल्ली के पहले शासक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। गुलाम वंश के शासक थे कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। दिल्ली के राजकीय पेड़ का नाम क्या है? गुलमोहर। क्या नाम है? गुलमोहर। दिल्ली के राजकीय पेड़ का क्या नाम है? तो भाई साहब पेड़ का नाम है गुलमोहर। फिर है दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया था? दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया था। यहां थोड़ा ध्यान देना, उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इक्यानवे तक दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश ही था, मगर उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में उनहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी एनसीटी का दर्जा प्राप्त हुआ और इसे अब पुडुचेरी की तरह स्वयं की मंत्रिमंडल और मुख्यमंत्री की व्यवस्था की गई। वर्तमान में तीन संघ शासित प्रदेश हैं जिनमें सीएम हुआ करते हैं। कौन कौन से है भाई साहब? दिल्ली तो है ही है, दिल्ली के बाद कौन सा है? पुडुचेरी, पुडुचेरी है, और एक है जम्मू कश्मीर। इन तीन में विधानसभाओं की व्यवस्था की गई है। ध्यान रख लेना भाई साहब, ध्यान रख लेना इस चीज को। दिल्ली का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? उत्तरी पश्चिमी दिल्ली, ठीक है भाई साहब। दिल्ली का सबसे छोटा जिला कौन सा है? शाहदरा, ठीक है भाई साहब। दिल्ली का पुराना नाम क्या है? महाभारत काल में, महाभारत काल में इसे इंद्रप्रस्थ कहा, कहा करते थे। क्या कहा कहते हैं? इंद्रप्रस्थ। इंद्रप्रस्थ किसे कहा जाता है? दिल्ली का पुराना नाम इंद्रप्रस्थ ही है भाई साहब। दिल्ली के किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दिल्ली गंगा किनारे, यमुना किनारे। तो कौन सी नदी है? यमुना। और यमुना किनारे ही आगरा शहर, आगरा, आगरा शहर, आगरा का ताजमहल यमुना नदी के किनारे है, जबकि यमुना नदी के किनारे क्या है? दिल्ली भी बसा हुआ है। दोनों बातें आपके दिमाग में होनी चाहिए। दिल्ली राज्यों के पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब होती है? 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध गोरी ने किससे लड़ा था? यानी मोहम्मद गोरी ने तराइन का जो प्रथम युद्ध था वो किससे लड़ा था और इसमें गोरी की हार हुई थी। इसमें क्या हुई थी? देखो तराइन के दो युद्ध हुए थे, एक तो ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का, तराइन का प्रथम युद्ध, इसमें युद्ध, इसमें क्या है? गोरी, गोरी था ना, गोरी, गोरी क्या गया? हार गया था। किससे हार गया था? पृथ्वीराज चौहान से। पृथ्वीराज चौहान, और पृथ्वीराज चौहान कौन से? तृतीय। पृथ्वीराज चौहान तृतीय से इनकी हार हो गई थी। और एक और तराइन का युद्ध है ग्यारह सौ बानवे में, तेरह इनका कौन सा युद्ध है? सेकंड युद्ध। कौन सा युद्ध है? द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध। और इसमें किन किन के मध्य होता है? ये गोरी, गोरी वर्सेस किसके मध्य होता है? पृथ्वीराज, पृथ्वीराज चौहान, चौहान तृतीय के मध्य होता है। मगर अब यहां पर क्या हो जाता है भाई साहब? चमत्कार हो जाता है, और चमत्कार को नमस्कार है, गोरी की विजय हो जाती है। किसकी विजय हो जाती है? गोरी। तो तराइन के दो युद्ध लड़े गए थे, एक तो तराइन का प्रथम युद्ध जिसमें गोरी की विजय हुई, और दूसरा गोरी की हार हुई, सॉरी तराइन के प्रथम युद्ध में गोरी की हार हुई, जबकि द्वितीय में क्या हुई? विजय हुई। और दोनों के दोनों किससे लड़े गए थे? पृथ्वीराज चौहान के साथ लड़े गए थे। तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के साथ, किसके साथ? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के साथ। दिल्ली में स्थित राजपथ को का नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया? कर्मपथ। क्या कर, कर्तव्य पथ, सॉरी कर्तव्य पथ, क्या कर दिया गया है? कर्तव्य पथ। दिल्ली के राजकीय फूल का क्या नाम है? अल्फाल्फ, बहुत अच्छा नाम है। दिल्ली की पहली महिला शासक रजिया सुल्तान, कौन थी? रजिया सुल्तान। वर्तमान में दिल्ली में स्थित इंडिया गेट, इंडिया गेट पर अब किस स्वतंत्रता सेनानी की मूर्ति लगी हुई है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की। किसकी भाई साहब? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, जिन्हें नेताजी की उपाधि किसने दी थी? हिटलर ने। हिटलर ने इन्हें क्या कहा था? नेताजी। नेताजी की उपाधि किसने दी थी? हिटलर। इन्होंने नारा दिया था जय हिंद। कौन सा नारा दिया? जय हिंद का नारा दिया। इसके अलावा तुम मुझे खून दो, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा भी दिया। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। ठीक है। और इन्होंने आजाद हिंद फौज की स्थापना, आजाद हिंद फौज, आजाद हिंद फौज है ना, इसका निर्माण किया था इन्होंने। फॉरवर्ड ब्लॉक, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना भी की थी। ये थोड़े से तथ्य हैं जो आपको इनके साथ याद रखने हैं।
दिल्ली की फेमस स्ट्रीट फूड कौन सा है? दिल्ली का फेमस स्ट्रीट फूड कौन सा है? छोले भटूरे। कौन से भाई साहब? छोले भटूरे दिल्ली के प्रसिद्ध ये है स्ट्रीट फूड है। फिर क्या जनसंख्या में दिल्ली का सबसे बड़ा जिला कौन सा? उत्तरी पश्चिमी दिल्ली रिपीट हो गया क्या? दिल्ली में दूरदर्शन का प्रसारण कब से प्रारंभ हुआ? तो 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ से दिल्ली में दूरदर्शन का प्रसारण प्रारंभ होता है। दिल्ली में यमुना के किनारे राजघाट स्थित है। किसका समाधि स्थल है? महात्मा गांधी का। महात्मा गांधी का समाधि स्थल है, जिन्हें राष्ट्रपिता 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 किसने बोला था भाई साहब? सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, बापू, बापू की उपाधि, इन्हें बापू की उपाधि किसने दी थी? नेहरू ने, नेहरू ने। इन्हें अर्धनग्न फकीर, अर्ध नगन, नगन फकीर किसने कहा था? चर्चिल ने। किसने कहा था? चर्चिल ने। ये इनके प्रमुख उपाधियां हैं। और महात्मा, महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने। और इन्होंने देखो चंपारण आंदोलन 1917 में, असहयोग आंदोलन, आंदोलन 1920 में, दांडी यात्रा 1930 में, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में, करो ये भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। ये इनके प्रमुख आंदोलन रहे हैं, ये इनके प्रमुख आंदोलन रहे हैं। इंडिया गेट के पहले किस नाम से जाना जाता? किंग्सवे। इंडिया गेट का प्राचीन नाम यह है। दिल्ली में इंडिया गेट की स्थापना कब होती है? 12 फरवरी 1931 को। दिल्ली में लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां। शाहजहां है ना, शाहजहां, शाहजहां को स्थापत्य कला का, कला का जनक कहा जाता है। स्थापत्य कला का जनक किसे कहा जाता है? शाहजहां को कहा जाता है। हाँ भाई।
ठीक है भाई। और दिल्ली में पहला अखबार कब प्रकाशित हुआ था? 1936 में। भारत के पहले ग्रेड मास्टर की उपाधि किसे प्राप्त है? विश्वनाथ आनंद को। दिल्ली में स्थित राष्ट्रपति भवन का डिजाइन किसने तैयार किया था? हर्बर्ट बेकर, एडविन लुटियंस ने। राष्ट्रपति भवन कब बनकर तैयार हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में। दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया? उन्नीस सौ ग्यारह में। उन्नीस सौ ग्यारह में जॉर्ज पंचम व मैडम मेरी के द्वारा, जॉर्ज पंचम और मैडम मेरी के द्वारा। दिल्ली में कुल कितने जिले अदालत हैं? सात। किस संशोधन में दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा प्राप्त किया? उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में। नई दिल्ली का उद्घाटन किसने किया था? British governor general Lord Irwin ने। दिल्ली में कुल कितने रेलवे स्टेशन है? छियालीस। दिल्ली के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? दिल्ली जंक्शन, पुरानी दिल्ली। दिल्ली में मेट्रो का उद्घाटन किसने किया था? अटल बिहारी वाजपेयी ने दो हज़ार दो में। ये 50 प्रश्न थे आज के, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न थे, एग्जाम में आने वाले प्रश्न थे। डेफिनेटली एग्जाम में सौ प्रतिशत प्रश्न आएंगे। वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।